प्रथम तहल का न्यूज फरीदाबाद में एक रेस्टोरेंट मालिक ने इंसानियत का परीचर देते हुए जोपर पट्टी में रहने वाले बच्चों से नए रेस्टोरेंट का उद घाटन करवाया है फरीदाबाद के बीपी टीपी इलाके के पार्क स्ट्रीट में सिल्वर स्पून नाम से एक नए रेस्टोरेंट की शुरुवात हुई इसके मालिक अनुराग बेनर जी ने अपने रेस्टोरेंट का उद घाटन किसी नेता फिल्म स्टार या किसी सेलिब्रिटी से ना करवाते हुए जोपड़ पट्टी में रहने वाली एक मासूम बच्ची से रिबन काट कर करवाया एक इंसान्यात और अच्छी सोच की मिसाल पेश की है यहां पर रेस्टोरेंट के मालिक अनुराग बेनर जी ने इन सभी बच्चों को भरपेट भोजन करवाया और उनको गिफ्ट देकर अच्छे से विदा भी किया सब जने बुलाते हैं क्योंकि उनको बिजनस आगे बढ़ाना होता है तो हमारी यह थिंकिंग रही है कि जो गरीब लोग है उनका खाना पीना अच्छा रहे जो एपटाइट है अच्छा रहे उनका हेल्थ हेल्थिस वेल्थ जैसे बोलते जो बच्चे मिले हमें यहां के लोग हमने उनको बुलाया और उनी से उद्गाटन करा रिवन कटिंग वगएर सब उनी से हुई जी आज बच्चों को खाना अपने हातों से खिलाया जी आगे भी कभी इनको बुलाते रहेंगे जी और साल का जो एक परसेंट हमने सोचा है वहीं रेस्टोरेंट में खाना खाने पहुंचे ग्राकों ने भी रेस्टोरेंट मालिक की इस सोच को सराहा और कहा कि यह एक अच्छी सोच है लोगों ने रेस्टोरेंट का खाना भी खूब सराहा पराह झाल आर यहां बहुत अच्छी सोच है और मैंने पहली बार यहां पर देखा है कि किसी को एक गरीब बच्चों को स्टाटिंग करते हुए या फिर assessing सोच बहुत कम लोग मिलते हैं मेरे को पहली बार मिलें और मुझे बहुत अच्छा है अच्छा लगा और यह आगे बहुत अच्छा ही जाएगा, बहुत इंक्रीजिंग होगी इस टेस्ट भी क्या पर यहाँ पर बहुत अच्छा था, मैंने यहाँ पर सही पने ट्राइब किया है लब यह सोच बहुत अच्छी है, जादा तर लोग क्या करते हैं से लेबिटीज को बुलाती है, थोड़ा सा शोर बगरा होता है इन्होंने जो सोच रखी है, बहुत अच्छी है कि स्टार्टी गरीब बच्चों से किया है, इसे इनकी काम में बहुत ज़ादा बरकत होगी हांजी टेस्ट किया, बहुत अच्छा है और आगे भी वे इन बच्चों के लिए समय समय पर अपने इस रेस्टोरेंट में इनके खानी पीने की वेवस्ताग करते रहेंगे उन्होंने तो ये भी कहा कि उनकी कमाई का एक पर टीशर गरीब बच्चों पर खर्च किया जाएगा रथम तहलका के लिए फरीदाबाद से सुनील चौधरी के रिपोर्ट